Namskar Dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bhartiya currency पर, जहां दी जाती है पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त महेश प्रजापति। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पचास रुपए के Rare note के बारे में। ऐसे पचास रुपए के नोटों में कई ऐसे नोट आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा कीमती हैं और Rare भी हैं, लेकिन दोस्तों ऐसे दिखने वाले पचास रुपए के प्रत्येक नोट कीमती नहीं है। मगर दोस्तों YouTube पर काफ़ी ऐसी सारी फेक वीडियो है जिसमें ऐसे नोटों की कीमत लाखों में बताई जा रही है। किसी वीडियो में पाँच लाख रुपए बता रहे हैं तो किसी वीडियो में पच्चीस लाख रुपए बता रहे हैं, और तो और ऐसे पचास रुपए की कीमत करोड़ों रुपए तक बता रहे हैं। दोस्तों ऐसे फेक वीडियो से सावधान, क्योंकि ऐसे नॉर्मल नोटों की कीमत लाखों में बता रहे हैं। दोस्तों ऐसे गुमराह करने वाले वीडियो देखना बंद कीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो में ऐसे पचास रुपए के नोटों की कीमत इस guide book से देने वाला हूं। Guide book में जो कीमत बताई गई है वो कीमत अनुमानित है, जो कि थोड़ी सी ऊपर या फिर थोड़ी सी नीचे है। इसलिए दोस्तों वीडियो पूरा देखें, शुरू से लेकर अंत तक वीडियो होने वाली है खास, इसलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सबसे पहले आप हमारा वीडियो देख सकें। अगर आपने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों कोई भी पचास रुपए का कीमती नोट नहीं होता। किसी भी नोट को कीमती नोट बनाती है कुछ बातें, जैसे गवर्नर के हस्ताक्षर, प्रीफिक्स और इंसर्ट। ये तीनों चीज निर्धारित करती है कौन सा नोट कीमती है और कौन सा नोट नॉर्मल है। दोस्तों रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में हुई थी, मगर पचास रुपए के नोटों की शुरुआत 16 सितंबर 1975 से हुई थी। इस समय रिजर्व बैंक ऑफ India के गवर्नर थे एस जगन्नाथन। एस जगन्नाथन का कार्यकाल 1970 से लेकर 1975 तक था। बात करते हैं कीमती नोटों के बारे में। आज के वीडियो का जो एक नंबर का नोट है वो है एम नरसिम्हम का, जो कि सबसे कीमती नोट है। ये नोट 3 अक्टूबर 1977 को जारी किया गया था। इस नोट की डिजाइन की बात करें तो डिजाइन में आपको अशोक स्तंभ नजर आएगा बिना सत्यमेव जयते के, और गवर्नर के हस्ताक्षर दिखाए गए हैं। तेरह भाषाओं में पचास रुपये लिखा गया है और गवर्नर का प्रॉमिस दिखाया गया है। बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आपको पार्लियामेंट बिल्डिंग दिखाई गई है विदाउट फ्लैग के। ये नोट है एम नरसिम्हम के हस्ताक्षर वाला नोट, और जिसका प्रीफिक्स है C F to C N.
अगर ये नोट आपके पास है एम नरसिम्हम के हस्ताक्षर वाला तो इस एक नोट की कीमत चार हजार पाँच सौ रुपये है। बात करते हैं इस वीडियो के दूसरे नंबर के नोट के बारे में, जो कि एस जगन्नाथन के कार्यकाल में जारी हुआ था। इस नोट की डिजाइन भी वैसी है जैसे पहले वाले नोट की थी। ये नोट भारत का पहला नोट है जो पचास रुपए के रूप में जारी हुआ था। इस नोट का जो प्रीफिक्स है वो है double S to A H तक। इस एक नोट की कीमत जाती है पैंतीस सौ रुपये तक। तीसरा नोट है के आर पुरी का, जो 1975 से लेकर 1977 तक के आर पुरी का कार्यकाल था। इस नोट की डिजाइन भी वैसी है जैसे पहले थी। इस नोट का जो इशू विद प्रीफिक्स है वो ए के टू सी ई है और इस एक नोट की कीमत एक हजार रुपये बताई गई है। अगले नोट की बात करें, अगला नोट है आईजी पटेल का। ये नोट उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी तक जारी किए गए थे। इस नोटों में डिजाइन को थोड़ा चेंज कर दिया गया था। इस नोट की ओर सामने की ओर देखेंगे तो अशोक स्तंभ के नीचे आपको सत्यमेव जयते लिख के आने लगा था और बैक साइड में जो पार्लियामेंट बिल्डिंग दिखाई गई है उस पर Indian फ्लैग दिखाई देने लगा था। इससे जो पहले नोट थे उस पर Indian फ्लैग नहीं दिखाई देता है। इस नोट का इशू विद प्रीफिक्स है वो सी पी से लेकर जी डब्ल्यू है और इस एक नोट पर की कीमत पाँच सौ रुपये इस बुक में बताई गई है। अगला नोट भी आईजी पटेल का है, जिसका इशू विद प्रीफिक्स है double A to double C और इस एक नोट की कीमत पाँच सौ रुपये इस बुक में बताई गई है। अगला नोट है डॉक्टर मनमोहन सिंह का, जो उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ पचासी तक जारी किए गए थे। इशू विद प्रीफिक्स है सी ई टू ई बी। इस एक नोट की कीमत इस बुक में तीन सौ रुपये बताई गई है। दोस्तों, अगला नोट है आर एन मल्होत्रा का। आर एन मल्होत्रा का कार्यकाल उन्नीस सौ पचासी से लेकर 1990 तक था और इस नोट के जो प्रीफिक्स है वो डबल ई से लेकर डबल डब्ल्यू है। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट है आर एन मल्होत्रे का, जो कि इंसर्ट में जारी किया गया था। इस नोट का इंसर्ट है ए और इशू विद प्रीफिक्स है डबल ए से लेकर एल आर। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये है। अगला नोट है आर एन मल्होत्रा का ही, जिसका इंसर्ट था बी, इशू विद प्रीफिक्स है डबल ए से लेकर डी के। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये है। अगला नोट है एस वेंकट रमन का, जो 1990 से लेकर उन्नीस सौ बानवे तक इनका कार्यकाल था। इस एक, इस नोट का जो इंसर्ट है वो ए है और इशू विद प्रीफिक्स है एम जी के। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट भी एस वेंकट रमन का है, जो कि बी इंसर्ट में जारी किया गया था। इसका इशू विद प्रीफिक्स है E A to G H. इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट है डॉक्टर सी रंगाराजन का, जो कि ए इंसर्ट में जारी किया गया था। विद प्रीफिक्स है यू क्यू से डब्ल्यू डब्ल्यू। इस एक नोट की कीमत तीन सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट भी डॉक्टर सी रंगाराजन का है, जो कि बी इंसर्ट में जारी किया गया था, जिसका इशू विद प्रीफिक्स है जी के टू एम डब्ल्यू। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट है सी रंगाराजन का, जो कि सी इंसर्ट में जारी किया गया था। इस नोट का जो इशू विद प्रीफिक्स है वो है डबल ए से एम एन। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट है डॉक्टर बिमल जालान का, जो उन्नीस सौ सतानवे से उन्नीस सौ अठानवे तक का कार्यकाल था। इस नोट का जो इंसर्ट है वो है बी और इशू विद प्रीफिक्स है एन ए से आर डब्ल्यू। इस एक नोट की कीमत दो सौ रुपये बताई गई है। अगला नोट है, एक कीमती नोट है डॉक्टर बिमल जालान का, जो कि सी इंसर्ट में जारी किया गया था। इस नोट का जो प्रीफिक्स है वो एन ए से एन एच है और इस एक नोट की कीमत सात सौ पचास रुपये बताई गई है। दोस्तों, हमने इस वीडियो में तीन चार नोट हैं जो कि कीमती हैं। एक बार फिर से बता देता हूं कौन कौन से हैं। एम नरसिम्हम का जो नोट है जो पैंतालीस सौ रुपये जिसकी कीमत बताई गई है। दूसरा नोट एस जगन्नाथन का है, जिसकी कीमत पैंतीस सौ रुपये बताई गई है। तीसरा नोट के आर पुरी का है, जिसकी कीमत एक हज़ार रुपये बताई गई है। दोस्तों, इस बुक में ऐसा कोई भी नोट नहीं है जिसकी कीमत लाखों में बताई गई हो। तो इसलिए दोस्तों, ऐसे फेक वीडियो से सावधान मत देखिए ऐसे फेक वीडियो। दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइए कि इस बुक से दी गई जानकारी आपको कैसी लगी। अगर आपके पास ऐसे पचास रुपए के नोट हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आगे के नोटों की जानकारी के लिए आपको अलग से वीडियो बनाकर दिया जाएगा, आप देख लीजिए। ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहले बार आए हैं तो नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सबसे पहले आप हमारा वीडियो देख सकें। इस वीडियो में अगर आप कोई अपनी सलाह देना चाहते हैं या एडवाइस देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।